पिछले दो माहिने से किसान कृशी कानून के खिलाफ और अपने हक की मांगों के लिए प्रदर्शन कर रहा है ऐसे में गुरुवार को किसानों ने दिल्ले कूच किया लेकिन जो तस्वीरे देखने को मिली वो बेहत दुखत थी किसानों को बॉर्डर पर ही रोक दिया गया और इतना ही नहीं उनपर पुलिस ने वाटर कैनन का इस्तेमाल भी किया और जब किसान फिर भी नहीं रुके तो किसानों पर पुलिस ने लाथी चार्ज भी किया जो बेहत निंदन यह है और मजबूरन जो पुलिस है वहाँ पर उनको लाठी उठानी पड़ी और किसानों को रोकना पड़ा लेकिन दुख होता है तब जब ये किसान हमारा पेट भरते हैं और कई बार इनको इनकी फसल का उचित मूले नहीं मिल पाता अब आपको वो तस्वीर हम दिखाते हैं जिसकी हम बात कर रहे थी ये तस्वीर किसानों के दिल्ली कूच जाते समय की है जब पठ्याला अंबाला हाईवे पर किसानों को रोकने के लिए वाटर कैनन का इस्तमाल किया गया किसानों पर आंसूंगे इसके गोले छोड़ दिया गए जिसके बात किसानों का गुस्सा इतना बढ़ गया कि किसानों ने बारिकेटिंग को ही नदी में फिंक दिया बिगरते हालात के बीच आरेफ को बुलाए गया और आक्शिन दिया गया अब ये जो छे तस्वीरे आप देखे आप इनको समझे कि जब किसान बारिकेटिंग के पास आयत वाटर कैनन का इस्तमाल किया गया आंसूंगे इसके गोले छोड़े गए और किसानों का पत्राव भी देखने को मिला इसी के साथ साथ अगर पुलिस ने उन्हें रोकना चाहा तो किसानों ने भी मूतोर जवाब दिया है बारिकेटिंग तोड़ी गई किसानों के और से सुरक्षा बलों से जड़ब की तस्वीरे भी सामने आई किसानों का दिल्ली कूच कितना सफल रहता ह ये देखने वाली बात है लेकिन किसान रुकने वाले थमने वाले इस बार नहीं है